हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO और आज की इस वीडियो में हम cuet UG 2024 का एग्जामिनेशन पैटर्न, एग्जामिनेशन स्कीम और सिलेबस समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके medium की। जो medium है दोस्तों आपके क्वेश्चन पेपर का, वो अलग-अलग तेरह लैंग्वेजेस हैं जिसमें cuet UG का एग्ज़ाम करवाया जाएगा। लैंग्वेजेस यानी कि medium कौन-कौन सा है वो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। एग्ज़ाम सेंटर के अकॉर्डिंग ये लैंग्वेजेस ऑप्ट करने का ऑप्शन आपको दिया जाएगा, medium ऑप्ट करने का। तो आप जो भी एग्ज़ाम सेंटर चूज़ करते हो उसके अकॉर्डिंगली medium आएगा, वो आपको चूज़ करना पड़ेगा सीयूईटी के फॉर्म को भरते समय। और अगर किसी medium में कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता तो उसका जो करेक्ट वर्जन होगा वो इंग्लिश medium वाला होगा। जो इंग्लिश medium में जो भी करेक्ट आंसर, करेक्ट क्वेश्चन लिखा होगा उसी को आप लोग कंसिडर करोगे। अब यहाँ पे हम स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करते हैं। देखिए टोटल यहाँ पर 61 सब्जेक्ट्स दिए जा रहे हैं सीयूईटी द्वारा, एनटीए द्वारा, जिसमें 33 लैंग्वेजेस हैं, 27 डोमेन हैं और एक जनरल टेस्ट है। स्टूडेंट को क्या करना है, मैक्सिमम 6 टेस्ट पेपर का वो जो एग्ज़ाम है वो दे सकता है। इसमें 4 या 5 डोमेन सब्जेक्ट हो सकते हैं इंक्लूडिंग जनरल टेस्ट, और एक या दो लैंग्वेज का वो जो एग्ज़ाम है वो दे सकता है। अभी 6 पेपर का जो उसको एग्ज़ाम देना है, प्रेफरेंस बच्चों का यही होता है, जो अपने प्लस टू में सब्जेक्ट्स पढ़े हैं उसी के अकॉर्डिंग अपना पेपर सेलेक्ट कीजिए। यानी कि सीयूईटी का पेपर आप सिर्फ उसी सब्जेक्ट का दे सकते हो जो आपने प्लस ट्वेल्व में सब्जेक्ट पढ़ा है। जैसे आपके पास 5 सब्जेक्ट थे, एक इंग्लिश था और 4 और अदर सब्जेक्ट थे, तो वो आप चूज़ कर लोगे, और एक और सब्जेक्ट आपके पास बच रहा है तो उसको आप जनरल टेस्ट को पेपर दे दोगे। इस तरीके से आपके 6 पेपर हो गए। यही आइडियल चॉइस बच्चों की होती है। बाकी अगर आपकी कोई अलग चॉइस है, आप सिर्फ जनरल टेस्ट या लैंग्वेज देना चाहते हो, आप सिर्फ पर्टिकुलर कोर्स को टारगेट कर रहे हो जिसमें रिक्वायरमेंट ही सिर्फ जनरल टेस्ट और लैंग्वेज की है, तो अलग बात है। बाकी आइडियल चॉइस यही होती है बच्चों की कि ट्वेल्थ क्लास में जितने सब्जेक्ट्स पढ़े हैं वो सारे वो चूज़ करता है और एक जनरल टेस्ट चूज़ करता है, जिसमें पॉसिबिलिटी बन जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स के लिए वो एलिजिबल हो जाता है, मैक्सिमम कोर्सेज कोर्सेज के लिए। ठीक है, एक तो ये बात हो गई कि मैक्सिमम 6 टेस्ट पेपर आप चूज़ कर सकते हो। अब इसमें क्या है जी, अच्छा एक चीज़ और है कि आप लैंग्वेज ज़रूर से चूज़ करना, जो आपने अपने स्कूल में लैंग्वेज पढ़ी है वो लैंग्वेज प्लीज़ आप लोग ज़रूर से चूज़ कीजिएगा। अब दूसरी बात यह है कि medium जो मोड रहने वाला है इस बार हाइब्रिड मोड रहने वाला है। अब हाइब्रिड मोड मतलब पेन एंड पेपर मोड में भी एग्जाम होगा, सीबीटी मोड में भी होगा। अब सीयूईटी का एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय ये आपसे नहीं पूछा गया कि आप किस मोड में एग्जाम देना चाहते हो, तो ये डिपेंड कर सकता है कि आपने जो सब्जेक्ट चूज़ करे हैं कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसके नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए प्लस आप किस सिटी में रहते हो, किस स्टेट में रहते हो, वहाँ पर फैसिलिटीज़ कैसी हैं, उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सीबीटी या पेन पेपर मोड का आपको चॉइस दी जा सकती है। तो आप दोनों चीज़ों के लिए तैयार रहिए, दोनों चीज़ों से अवेयर रहिएगा, ठीक है। एक तो ये चीज़ हो गई बात समझ में, ये आपके कंट्रोल में अभी नहीं है कि आपको कौन सा मोड दिया जाएगा, ये बाद में आपको बताया जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ, जो सीयूईटी का एग्ज़ाम है अलग-अलग शिफ्ट में करवाया जाएगा, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने छः के छः सब्जेक्ट सेलेक्ट करे हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि आपके छः के छः सब्जेक्ट का एग्ज़ाम एक ही दिन में हो जाएगा। हो सकता है वो दो दिन में हो, हो सकता है वो तीन दिन में हो। और जितने दिन में आपका एग्ज़ाम रखा जाएगा एनटीए द्वारा अलग-अलग दिन के लिए अलग-अलग एडमिट कार्ड रिलीज़ करे जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल जो एग्ज़ाम है पंद्रह मई से इकतीस मई के बीच है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपने छः सब्जेक्ट चूज़ कर लिए, जिसमें से दो सब्जेक्ट का एग्ज़ाम उन लोगों उन लोगों ने बोला अट्ठारह मई को आपका एग्ज़ाम होगा इस पर्टिकुलर सेंटर में, और अट्ठारह मई से पहले वो चौदह या पंद्रह मई तक या सोलह मई तक एडमिट कार्ड रिलीज़ कर देंगे, जिसमें अट्ठारह मई को जिन जिन सब्जेक्ट्स का आपका एग्ज़ाम होने वाला होगा वो उसमें लिखा रहेगा, उसकी टाइमिंग लिखी रहेगी, Duration लिखी रहेगी। अब एक बताने वाला हूँ कितने टाइम का होगा वो लिखा रहेगा, ठीक है। तो आप घबराना मत कि सर मैंने तो छः सब्जेक्ट चूज़ किए थे, इस एडमिट कार्ड में सिर्फ तीन सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट क्यों आए हैं। अगेन अलग अलग फेजेस में एग्ज़ाम होते हैं, तो हो सकता है अट्ठारह तारीख को आपके सिर्फ दो पेपर हो, फिर बाईस तारीख को और दो पेपर हो, फिर चौबीस तारीख को और दो पेपर हो। इस तरीके से मल्टीपल शिफ्ट में, मल्टीपल डेज में भी आपके एग्ज़ाम्स हो सकते हैं। एक तो इस चीज़ से अभी से अवेयर रहो आप लोग, ठीक है। बार बार आपको जाना पड़ सकता है एग्ज़ाम सेंटर में। ये बात हो गई। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा Duration की बात करता हूँ। देखिए क्या होता है, जो जनरल टेस्ट जो होता है, अगर आपने जनरल टेस्ट चूज़ किया होगा उसमें टोटल साठ क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से आपको पचास करने होंगे। और जनरल टेस्ट के अलावा बाकी के सारे सब्जेक्ट, चाहे वो लैंग्वेज हो, चाहे वो कोई भी डोमेन हो, accountancy, physics, history, pol science, कोई भी डोमेन हो उसमें, या लैंग्वेज कोई भी हो, उसमें पचास में से आपको चालीस क्वेश्चन करने होंगे, ठीक है। एक जो पेपर होगा उसका Duration पैंतालीस मिनट का है, एक पेपर का Duration पैंतालीस मिनट का है। और कुछ कुछ पेपर ऐसे हैं जिसमें आपका जनरल टेस्ट हो गया, जनरल टेस्ट के अलावा कुछ कुछ सब्जेक्ट ऐसे जैसे अकाउंटेंसी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स वगैरह, इनकी Duration साठ मिनट की होगी, ठीक है। याद रखिए सिर्फ जनरल टेस्ट में साठ में से पचास क्वेश्चन करने होंगे, बाकी सब में पचास में से चालीस करने होंगे। और Duration की जहाँ तक बात है, जनरल टेस्ट और कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट की Duration साठ मिनट की होगी और बाकी सारे सब्जेक्ट की Duration पैंतालीस मिनट की होगी, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपके एक दिन में सिर्फ तीन पेपर रखे रखे गए हैं, जिसमें से एक जनरल टेस्ट रख लिया उन लोगों ने और दो आपके लैंग्वेज और डोमेन रख लिया, तो जनरल टेस्ट साठ मिनट का हो गया और बाकी ये दो ये नब्बे मिनट के हो गए, पैंतालीस पैंतालीस, तो साठ प्लस नब्बे कितने मिनट होगा, डेढ़ सौ मिनट। तो डेढ़ सौ मिनट का आपका एक दिन का पेपर होगा।
तीन डोमेन का। अब वो डेढ़ सौ मिनट कब के कब का शिफ्ट रखेंगे वो लोग, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है जी, वो आपके कंट्रोल में नहीं है। ये तो आपके बात समझ में आ गई कितने मिनट का एग्जाम आप लोगों का होगा और कितने पेपर कोड आप चूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे मैक्सिमम छः पेपर कोड अलाउड है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब इसमें आप लोग देखिए आपके प्रोस्पेक्टस के अंदर ही सिलेबस का एक सेक्शन होगा 2.7 में, इसमें आपको लिंक दिया हुआ है कि भाई इस लिंक पे जाओ, इस लिंक पे जाकर आपको सिलेबस मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हो। ये एनटीए की वेबसाइट पर लगी है मुझे, मैं मेन्यू वाले सेक्शन में जाऊँगा, यहाँ सिलेबस वाले सेक्शन में जाऊँगा, मुझे यहाँ पर बहुत सारे डोमेन्स जो है उनका सिलेबस यहाँ पर मिल जाएगा। कुछ चीज़ें अपडेट भी हो रही होंगी तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा अगर सारे डोमेन का सिलेबस एज ऑफ now आपको नहीं मिलता तो। तो सिलेबस तो आप यहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, कोई भी पीडीएफ को आप डाउनलोड करोगे तो उसमें सारा सिलेबस आपको बता देगा जो कि कवर होगा एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम्स के लिए। और जनरल टेस्ट के लिए अलग से स्पेसिफिकली यहाँ सेक्शन मेंशन है, वो आप रीड आउट कर सकते हो। और जो भी लैंग्वेज है, लैंग्वेज के अंदर आपका उस पर्टिकुलर लैंग्वेज का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन चेक करा जाएगा। अलग अलग तरह के पैसेजेस वगैरह हो सकते हैं, फैक्चुअल, लिटरेरी, नैरेटिव, ये सब चीज़ें आप लोगों की, वोकेबलरी वगैरह, ये सब चीज़ें आप लोगों की चेक करी जाएंगी। तो ये सिलेबस आप वेबसाइट से जाकर चेक कर सकते हो। अब आखिर में सवाल आता है आपकी मार्किंग स्कीम का। अब चूंकि पेपर एमसीक्यू बेस्ड है दोस्तों, तो इसमें सही आंसर के लिए आपको पाँच नंबर मिलेंगे अगर आपका आंसर सही है तो। वहीं अगर आपका आंसर गलत है तो आपका एक मार्क डिडक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। और अगर आपने आंसर सॉल्व ही नहीं करा, ब्लैंक छोड़ा उस चीज़ को, तो ज़ीरो मार्क्स मिलेंगे, ना प्लस में जाएगी कहानी ना माइनस में जाएगी। कुछ चीज़ें हैं जो आप और आपको समझनी है। If more than one option is found to be correct then five marks will be awarded to only those who have marked any of the correct option. जैसे फॉर एग्जांपल कोई क्वेश्चन आया, उसका आपने कोई आंसर अटेम्प्ट कर दिया, पता ही चला करेक्शन में एनटीए द्वारा कि भाई वो जो क्वेश्चन था उसके मल्टीपल आंसर करेक्ट थे, तो आपने अगर कोई दूसरा भी अवार्ड ये करा होगा क्वेश्चन सॉल्व, तो आपको पाँच नंबर मिल, मिल, मिल जाएंगे any of the correct option, ठीक है, प्रोवाइडेड कि आपने कोई करेक्ट ऑप्शन चूज किया हो उसका और मल्टीपल उसके ऑप्शन करेक्ट हो तो आपको पाँच नंबर मिल जाएंगे उसके लिए। If all option are found to be correct then five marks will be awarded to all who have attempted, यानी कि उस क्वेश्चन के अगर सारे ऑप्शन सही हो और आपने उसको अटेम्प्ट करा हो तो आपको भी पाँच नंबर मिल जाएंगे। और क्या है, if none of the option is found correct और a question is found to be wrong और a question is drop, then all candidate who have attempt the drop question will be given five marks. यानी कि वो क्वेश्चन ऐसा हुआ कि जो उसके सारे आंसर है उसमें से कोई भी आंसर गलत नहीं पाएगा और एनटीए ने उस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया, हटा दिया, तो अगर जिसने वो क्वेश्चन सॉल्व करा होगा उसको पाँच नंबर मिलेंगे, ये यहाँ पर लिखा हुआ है जी, ठीक है। तो, तो मतलब सही आंसर के लिए पाँच मार्क्स, गलत आंसर के लिए माइनस वन है। और बाकी कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखी गई थी कि अगर क्वेश्चन गलत होता है या जो भी चीज़ें होती हैं वो किस तरीके से होंगी।
बाकी यही इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों इस वीडियो के अंदर। आप सी यू टी फॉर्म की वीडियो देख सकते हो हमारे चैनल पर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।